Assalamualiakum viewers आज हम आलू चन्ना की बिर्यानी बनएंगे आलू चन्ना के लिए हमें चाहिए A.cup आयल हमने A.cup आयल हैटी में डाला है अब हम तीं क्टेवे प्यास हैटी में डालेंगे प्यास को अच्छी तरह से हम द्राउंड करेंगे फ्राई करेंगे अची तरह से प्यास हमारे बिनावन हो चुके हैं तर्ज चुके हैं अब यह प्यास को हम बाहर निकालेंगे प्यास को हम चॉप करेंगे आधे प्यास हम चॉप करेंगे आधे प्यास हम रख देंगे लास्ट में जो यूज करेंगे यह देप्यास हमने लास्ट में यूज्व करने हैं। सबस्कों Daimring ग्यांचेज़ा Solutions फिर यह भी दोनी कि एप में डाल दी दिए अच्छी तरह से मिक्स पर ले और पता हैं। कुटी इमեյच 1 table spawn Maxwell अब हम टमाटर दालेंगे 4 table spawn टमाटर टमाटर पेस्टी भी डाल सकते है और टमाटर कर टमाटर कड़し डाल सकते हैं गरम मसाला 2 टमाटर टमाटर डालेंगे कड़ी पता, इलाची और नमक, हस्प जाएका कुटी मिर्च वन टेबल स्पाउन बियानी मसाला टू टेबल स्पाउन इसको अच्छी तरह से मिक्स करके पकाएं एक से दो मिनिट इसको अच्छी तरह से पकाएं अब हम चने बॉयल हमने चने बॉयल कर दिये थे पहले 500 मिली ग्राम आलू बॉयल 500 मिली ग्राम अच्छी तरह से मिक्स कर लें साबित चार्व ग्रीन मिर्च दही 500 मिली ग्राम अच्छी तरह से इसको मिक्स करके पकाएं अब हम इसमें कटेवे तीन अदद लेमन अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लें अब हम आहांडी को पांच मिनटे के लिए कवर करेंगे अब औरेंज कलर टू टबल स्पॉन डाल कर सिर्क पांच मिनटे के लिए हम इसको कवर कर देंगे और हलकी आज पर इसको पकाएंगे पांच मिनटे के लिए कवर करके फिर पांच मिनटे को पकाएं हलकी आज पर अब हम कवर को उतारेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अब इस टोड़ को आफ करेंगे और किसी बरता में इसको निकाल देंगे आलू चना की सबजी को अच्छी तरह से बाहर निकाल देंगे और थोड़ी सी छोड़ देंगे चावल 500 मिली ग्राम चावल को हमने पहले ही बॉयल करके रखा था अब हम इसमें चावल हम डालेंगे बड़ा सा चमच अच्छी तरह से इसको फिला देंगे स्पॉन के जरीए अब हम इसके उपर सालान डालेंगे चना अलू चना का सालान अच्छी तरह से इसको हम फिला देंगे और फिर इसकी दूसरी तैय लगाएंगे चावल इसके उपर डालेंगे बॉयल चावल चावल हमने 500 मिल ग्राम लिये थे अला किलो इसको बॉयल कर दिया था 15 मिंट के लिए हमने इसको बॉयल करके फिर बहार निकालके अच्छी तरह से इसको फिर हमने डाल दिया है अब हम 4 टेबल स्पॉन कलर फूर कलर नंग डाल देंगे चार टेबल स्पॉन एक साइड बे में डालें है कि अब हमिए उपर से ऑनिन जो साय किया था हमने आदे चोड दिये थे वह इसको पर हम हम लगान रख देंगे अब पर करेंगे कि हलकी आँच पर इसको कवर कर देंगे 10 मिंद के लिए अश्लकी आँच पर लुइक कर देंगे 10 मिन के लिए अब हम कवर को पारेंगे हमारे रेश्पी कुछ त्यार है चिना आलू की ब्रियानी अच्छी तरह सके मिक्स करें अब vos डिशाओट करेंगे अगर मेरे वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो सब्क्राइब करें लाइक करें मेरे चैनल को इंसरा नेक्स मुलाकात होगी सोपने बच्चों का अपने बड़ों का अपना ख्या रखें और हमें दौाओं में याद करें अगर मेरे वीडियो आपको अच्छी लगी यह हो तो कमेंट और लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें अलाँ हाफिज